नमस्कार, स्वागत है आप सभी का pmc hindi चैनल के खास कार्यक्रम डॉक्टर से पूछो में और मैं हूं आपके साथ अंशिका। दर्शकों, आज इस शो में क्यू एंड ए सेशन है, यानी कि प्रश्न उत्तर श्रृंखला, जिसमें आपके द्वारा भेजे गए तमाम सवालों के उत्तर हम जानते हैं हमारे साथ मौजूद डॉक्टर से। अब आप सोच रहे होंगे कि जो सवालों के उत्तर आपको दिए जाते हैं कि वो किस तरह से दिए जाते हैं। सवालों के उत्तर जब भी हम आपको देते हैं तो उसमें आपकी बीमारी को पूर्ण तरह ख़त्म करने की बात की जाती है। अब पूर्ण तरह किसी भी बीमारी को कैसे ख़त्म किया जा सकता है? एलोपैथी में जब भी हम किसी बीमारी के बारे में बात करते हैं तो वो बीमारी कहीं ना कहीं वापस आने की संभावनाएं होती हैं, लेकिन जब भी हम किसी भी बीमारी या किसी भी समस्या का समाधान आध्यात्मिक ढंग से करते हैं तो उस बीमारी के वापस आने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लगभग लगभग असंभव होते हैं। तो इसीलिए आज के कार्यक्रम में हम आपकी समस्याओं के समाधान आपको बताएंगे, लेकिन आध्यात्मिक ढंग से आपकी बीमारियों को कैसे ठीक किया जा सकता है इस तरह से आपको बताएंगे। तो दर्शकों, आज के कार्यक्रम में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एक्यूपंक्चरिस्ट, एनर्जी मेडिसिन एक्सपर्ट और MBBS doctor S Ranjan sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका pmc hindi चैनल पर।
नमस्ते।
सर, आज जो हम बात करने जा रहे हैं क्यू एंड ए सेशन है, हमारे पास कई सवाल आए हैं जिनके जवाब लोगों ने बड़े ही आध्यात्मिक ढंग से जानना चाहा है, क्योंकि जब भी कोई pmc से जुड़ता है तो आध्यात्म के लिए ही वो जुड़ता है कि आध्यात्म से संबंधित उन्हें इन्फॉर्मेशन मिले और उनकी बीमारियों का जो समाधान हो वो पूर्ण तरह से हो।
जी। जी।
और जैसा कि आप और हम सभी जानते हैं और आप भी कई बार बताते हैं कि कई बीमारियां इस तरह की होती हैं जिनका एलोपैथी में इलाज बताया जाता है कि संभव ही नहीं है, लेकिन आपके द्वारा बताया जाता है कि हर बीमारी का इलाज संभव है, लेकिन आध्यात्मिक ढंग से। तो सर, आज की श्रृंखला में सबसे पहला सवाल जो है वो 22 वर्षीय हमारे एक व्यूअर का है। इनको जो प्रॉब्लम है, इनको किडनी में स्टोन की प्रॉब्लम है। ये इससे पहले 3 बार ऑपरेशन भी करवा चुके हैं, लेकिन बार बार ये समस्या आ रही है, तो कृपया समाधान दें।
यह जो सवाल है ये हमें बताता है कि ऑपरेशन बीमारी का इलाज नहीं है।
जी।
तीन बार ऑपरेशन करा चुके हैं लेकिन फिर भी अभी इनके जीवन में स्टोन की समस्या बनी हुई है।
बिल्कुल।
दोस्तों ये बात समझनी है, हम जो समझते हैं डॉक्टर ने बोला, मेन स्ट्रीम एलोपैथी के डॉक्टर ने बोला ऑपरेशन कराएं, हम ऑपरेशन को पोस्टपोन करने की सोचें, क्या इसका कोई और उपाय भी हो सकता है?
और जब हम कुछ डिफरेंट रास्ता जब चलते हैं तो थोड़ी सी हमें मेहनत करनी पड़ती है, थोड़ा समझना पड़ता है, सीखना पड़ता है, थोड़ा अपने लाइफ के डिसिप्लिन में चेंज करना होता है, हमें अपनी आदतों में बदलाव लाना होता है, तो जाकर हम अपने आप को ठीक कर सकते हैं। हम शॉर्टकट रास्ता कर लें, ऑपरेशन करा लें, बेहतर जल्दी आराम मिल जाएगा, लेकिन वो होता तो नहीं है। किडनी के स्टोन की जो समस्या है, यहाँ पर हमें अपने शरीर को सिर्फ स्थूल शरीर को देखकर नहीं समझना होगा, स्थूल शरीर के साथ साथ हमें एनर्जी लेवल पे और माइंड लेवल पे भी खुद को समझना है और करना है। और ऐसा करते हैं तो हम एक तरह से अपने डॉक्टर्स हम स्वयं बन रहे हैं। आज डॉक्टर्स डे भी है, हम अपने डॉक्टर स्वयं बन सकते हैं अगर हम सीखने को तैयार हो तो। तो Kidney Stone होता क्यों है? ये हमारे लाइफ में एक तरह का स्लगीनेस है, इनएक्टिवनेस। हम जीवन में जो करना चाहिए वो नहीं कर रहे। स्टोन यानी कि रुकाव, रुकावट, ठहराव। रुकावट क्यों आ रही है? कि हमने जीवन में हम चिंतन मनन करें, meditation में जब हम बैठते हैं हम अपने डिजीज पर कॉन्टेम्पलेट करें, इस बीमारी का मानसिक कारण क्या है। हर बीमारी साइकोसोमेटिक है। जब तक हमारे मन में कुछ अनहेल्दी, अन जो बैलेंस रूप में नहीं है, गड़बड़ नहीं होगा, हमारे शरीर में गड़बड़ नहीं हो सकता। माइंड बॉडी कनेक्शन को हमें समझ लेना जरूरी है, और अगर हम मन को ठीक कर लेंगे सब कुछ ठीक कर लेते हैं। तो स्टोन की प्रॉब्लम है, यानी कि हमें एक्टिव होने की जरूरत है, कुछ जीवन में वो करने की जरूरत है जो हम नहीं कर रहे हैं। ध्यान में हमें मार्गदर्शन भी मिलता है, दिव्य मार्गदर्शन, जिसको इंट्यूशन कहते हैं, सिक्स सेंस। जीवन में हमें क्या करना चाहिए, कहीं पे रुकावट आ रही है, कुछ हम नहीं कर रहे। एक्यूप्रेशर पॉइंट तो बताऊंगा ही मैं। हमारे पैर में K one, K seven, K ten acupressure point है। कोल्ड पॉइंट को सिलेक्ट करना है, विंड पॉइंट को टोन करना है। लेकिन सिर्फ एक्यूप्रेशर से ज़्यादा फायदा हमें माइंड वाला मेथड करता है। पहले हम एक्यूप्रेशर पॉइंट को समझ लेते हैं। हमारे पैर में के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। साइड उन्होंने बताया है कौन से साइड का किडनी है स्टोन।
नहीं, ये क्लियर नहीं किया।
आपका सवाल भी अधूरा है। हम, हम अगर दोनों साइड का किडनी है में स्टोन है तब तो दोनों तरफ का करना है, नहीं तो लेफ्ट या राइट में जिस तरफ के किडनी में स्टोन है उधर के के वन में हमें करना है। स्क्रीन पर एक्यूप्रेशर पॉइंट फिर से दिखा दें। के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट को जब टोन करें, टोन करने का तरीका अप एंड डाउन होता है। हम दबाते हैं, छोड़ते हैं, दबाते हैं, छोड़ते हैं। के वन एक विंड पॉइंट है जिसे हमें टोन करना है, और के सेवन जो कि एंकल से दो अंगुल ऊपर है, आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, एंकल से दबाते हुए आप ऊपर की तरफ जाएंगे, एंकल से थोड़ा पीछे और ऊपर, और जहां पे आपको दर्द मिलता है वहां पे आपको सिडेट करना है। एक्यूप्रेशर में दो चीजें होती हैं, सिडेट करना, टोन करना। दोनों एक्यूप्रेशर पॉइंट को एक ढंग से नहीं करना है, ये बारीकी आप समझिए। के सेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट को आपको दबा के रखना है, आपको यहाँ पर अप एंड डाउन मसाज नहीं करना है के वन जैसा, यहाँ पर लगातार दबाव देकर रखना है। इसे इसे हमें यहाँ की ऊर्जा को हमें स्लो करना है, कम करना है। के सेवन को हम सिडेट करेंगे और के वन को टोन करेंगे। सिडेट और टोन दो अलग अलग चीज़ों को अगर हम नहीं समझेंगे तो हम एक्यूप्रेशर का फायदा नहीं ले पाएंगे। बहुत लोग कहते हैं एक्यूप्रेशर एक्यूप्रेशर एलोपैथी से भी ज़्यादा पावरफुल है। कंडीशन आप उसको ठीक से समझिए और कीजिए। सिडेटेड सिडेट दबा के रखना, टोन दबाना और छोड़ना, मसाज करना। हमें के सेवन को सिडेट करना है, के वन को टोन करना है। हाथ में भी एक पॉइंट है एल यू इलेवन, ये के वन से थोड़ा जुड़ा हुआ है, हम इसे भी टोन कर सकते हैं। अंगूठे के टिप्स पे है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। इस दबाना है, छोड़ना है, इसे टोन करना है। के वन ज़्यादा महत्वपूर्ण पॉइंट है और साथ में आप एल यू इलेवन हाथ के विंड पॉइंट को टोन कर सकते हैं। लंग का विंड पॉइंट और किडनी का विंड पॉइंट जुड़ा हुआ है, तो जब हम हाथ में करेंगे इससे के वन को भी मजबूती मिलेगी। दोनों हाथ में करना है। अगर आपको किसी एक किडनी में अगर स्टोन है तो उस किडनी का करेंगे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा इन और यांग का भी कनेक्शन होता है। इन किडनी में हम सिडेट ज़्यादा करते हैं और यांग किडनी में टोन ज़्यादा करते हैं। अगर आप आपने साइड लिखा होता तो शायद ज़्यादा स्पेसिफिकली बता देते, लेकिन अगर जानकारी अधूरी है हमारे पास तो दोनों तरफ आप करें। और टोन करते हुए अपने माइंड को चेंज करने का अफर्मेशन, बिलीफ सिस्टम, हम अपने जीवन में बदलाव लाएं। जीवन में जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, मैं आगे बढ़ रहा हूं। जिंदगी में हमेशा परिवर्तन होते रहते हैं, परिवर्तन ही संसार का नियम है। लेकिन जब हमारे भीतर ये भावना आ जाती है कि मैं तो स्टक हो गया हूं, मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूं, जिंदगी में जितने जिस गति से आगे बढ़ना चाहिए उस गति से आगे नहीं बढ़ पा रहा हूं, तो यह माइंड का कनेक्शन भी हमारे जीवन में स्टोन या ऐसी कोई दूसरी प्रॉब्लम लाता है। यहाँ पर हमें अफर्मेशन ये करना है, मैं जिंदगी में आगे बढ़ रहा हूँ, मेरी जिंदगी में विकास की गति जितनी होनी चाहिए उतनी है।
दुनिया में कहीं भी अन्याय नहीं है। कर्मों का सिद्धांत भी यहाँ पे थोड़ा जुड़, हम जोड़ सकते हैं। बहुत लोगों को लगता है मेरी ज़िंदगी में तो ठीक नहीं होता। हमेशा हम जैसी मेहनत करते हैं वैसा ही मिलता है, किसी को कम नहीं मिलता और किसी को ज़्यादा नहीं मिलता। अगर आपको ये लगता है कि आपको ज़िंदगी में आपने जितनी मेहनत करी है उतना नहीं मिला है, तो ये आपको अपने कंसेप्ट चेंज करने की ज़रूरत है। दुनिया में जो मेहनत करने की ज़रूरत है उस ढंग से मेहनत शायद अभी करना आप सीख नहीं पाए, नहीं तो हमेशा हम जैसे कर्म करते हैं हमें वैसा फल मिलता है। तो ज़िंदगी में हम आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ने का भाव रखना है, खुद से प्रेम करना सीखना है। अपने एक्यूप्रेशर पॉइंट को दबाते हुए एल यू इलेवन और के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट को दबाते हुए जो टोन करने के एक्यूप्रेशर पॉइंट हैं उनको टोन करते हुए अफर्मेशन बोलना है, मैं ज़िंदगी में आगे बढ़ रहा हूँ, मेरे जीवन में जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अच्छे के लिए हो रहा है। हम ऑप्टिमिस्टिक बने रहें। ऑप्टिमिस्टिक एटीट्यूड से, सकारात्मक सोच से भी हमारी बहुत हीलिंग होती है। नकारात्मकता के भाव को छोड़ना जरूरी है। कहीं पर अन्याय है नहीं, हमें सही ढंग से मेहनत करनी सोचनी है, सीखनी है। इन सभी एक्यूप्रेशर पॉइंट और अफर्मेशन ध्यान के अभ्यास के साथ साथ meditation प्रैक्टिस हर रोग में बहुत अनिवार्य है। इनफैक्ट आपको दिन में दो बार ध्यान में बैठना चाहिए। नियमित रूप से ध्यान में बैठेंगे, एक्यूप्रेशर पर काम करेंगे, अफर्मेशन पर काम करेंगे, हीलिंग जरूर होगी, ऑपरेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। हम शॉर्टकट ढूंढते हैं और शॉर्टकट वास्तव में लॉन्ग कट हो जाता है। ऑपरेशन को अवॉइड करें और खुद से अपना केयर करना सीखें, खुद अपने डॉक्टर खुद बने।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। ये जो सवाल है आजकल बहुत कॉमन हो गया है, सबको ही किडनी में स्टोन की प्रॉब्लम आ जाती है, लगभग लगभग सभी को। तो मुझे लगता है कि जो लोग हैं जिनको ये समस्या है उनको आपके ये जो जवाब सुनकर बहुत राहत मिली होगी और आशा करती हूँ कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। इसी कड़ी में डॉक्टर साहब आगे बढ़ते हैं।
जी।
अगला सवाल जो आया है, इसी से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हमारे जो शो है इसे कितना ज़्यादा पब्लिक का प्रेम मिल रहा है। यहाँ तक कि कनाडा से सवाल हमारे पास आया है। अगला सवाल जो है वो डायरेक्ट कनाडा से है, स्नेहलता जी का सवाल है। इनकी समस्या है कि जब ये सोती हैं रात को तो इनका मुंह कड़वा होने लगता है, गले में भी इनको प्रॉब्लम होने लगती है और इसके बाद से आ, ये व्यायाम भी करती हैं, योगा भी करती हैं, एक्सरसाइज करती हैं। तो इसके बारे में जानना चाहती हैं कि ये प्रो, जो प्रॉब्लम है इनको ये क्यों आ रही है?
ये डायबिटीज़ भी है, है ना?
ये इन्होंने मेंशन नहीं किया है, हो सकता है कि इसके बारे में इनको खुद से जानकारी ना हो।
डायबिटीज़ है लेकिन शुगर कंट्रोल में रहता है, ऐसा शायद लिखा था उन्होंने।
नहीं, इस तरह का कुछ मेंशन इन्होंने नहीं किया।
अगर रात में मुंह सूखने की दिक्कत होती है तो ये हमारे स्प्लीन जो कि पैंक्रियाज के पास होता है उसके वीकनेस से होती है।
जी। जी।
बहुत बार शुगर के पेशेंट्स को भी ये दिक्कत होती है। क्या होता है कि मतलब अगर, अगर ये शुगर के मरीज हैं और मेडिसिन लेने से इनका जो शुगर की रीडिंग है वो नॉर्मल के अंदर रहती है, तो बहुत बार इनको लगता है कि ये शुगर कंट्रोल में है।
जी। जी।
शुगर कंट्रोल तब बोलना चाहिए जब आप दवा ले लें, दवा लेना बंद कर दें और फिर आपका रीडिंग नॉर्मल रहे। शुगर को सिर्फ ग्लूकोमीटर की रीडिंग से कंट्रोल नहीं कह सकते। हमारा एनर्जी लेवल अच्छा हो, हमारी नींद अच्छी हो और हम एक अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ जी रहे हो। तो ये स्प्लीन का वीकनेस है। मुंह सूखने का दिक्कत जो है पृथ्वी प्राण की कमी है हमारे स्प्लीन ऑर्गन में जो पैंक्रियाज के पास होता है। तो शुगर के मरीज को अगर मुंह सूखने की दिक्कत होता है तो समझिए कि आपका शुगर कंट्रोल में नहीं है, भले ग्लूकोमीटर आपका ठीक दिखा रहा हो। आपको अपने ऊपर और अधिक काम करने की ज़रूरत है। व्यायाम आप करती हैं, योगा करती हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन योगा और व्यायाम सिर्फ फिजिकल बॉडी का नहीं होता, हमारे एनर्जी बॉडी का और मेंटल बॉडी का भी होता है। एनर्जी बॉडी का यानी कि प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास किया करें और दिन में दो बार किया करें। देखिए, एक बार हम एक घंटे योगा करते हैं और आधे आधे घंटे दो बार करते हैं, तो आधे आधे घंटे दो बार जो किया जाएगा योगा वो अधिक फायदेमंद होगा। यह बात हमें समझनी है। अनुलोम विलोम प्राणायाम करने से हमारी ईड़ा पिंगला नाड़ी संतुलित होती है, उसका अभ्यास करें। और पृथ्वी से जुड़ने की जरूरत है, मुंह सूख रहा है, अगर हम इसको एनर्जी मेडिसिन में समझें तो ये पृथ्वी प्राण की कमी है। तो आपको पृथ्वी के संपर्क में अधिक रहना है, पेड़ पौधों के संपर्क में रहना है, जमीन पर सोना है। अगर आप जमीन पर बैठना सोना अधिक कर सकते हैं और अपने ध्यान में जब आप बैठते हैं तो आप पृथ्वी की ऊर्जा से जुड़ सकते हैं। जि, आप जितने भी ध्यान देर ध्यान में बैठते हो, ध्यान में एक बार आप आधे घंटे से एक घंटे के लिए जरूर बैठे, जितना अधिक बैठेंगे उतना अच्छा है। ध्यान के अंत में पृथ्वी से जुड़ाव को महसूस करें। पृथ्वी से आप प्रार्थना भी कर सकते हैं कि मेरे स्प्लीन ऑर्गन में प्राण ऊर्जा भरे, पृथ्वी से प्राण ऊर्जा मेरे स्प्लीन में आ जाए। देखिए, पृथ्वी हम, हम पर हम जीवन जी रहे हैं, जो भी हम भोजन लेते हैं उसमें पृथ्वी की तो ऊर्जा है, बस हम उसके साथ जुड़ाव को महसूस करेंगे तो प्राण ऊर्जा को हम अपने आप में भर पाएंगे। कनेक्शन को फील करना है, मैत्री भाव रखना है और प्रार्थना करनी है, रिक्वेस्ट करना है। तो बस हम भाव करें कि पृथ्वी से ऊर्जा आ जाए तो आने लग जाती है। यद भावम तद भवती, जैसा हम भाव करते हैं वैसा होता है। तो अपने स्प्लीन को मजबूत करें, स्प्लीन को मजबूत करेंगे तो मुंह को सूखने की दिक्कत नहीं होगी।
इसको इग्नोर नहीं करें। अगर हम इग्नोर करते हैं तो समस्या बाद में बड़ी होती है।
डॉक्टर साहब, आपसे जानना चाहूँगी, यदि यही समस्या किसी ऐसे मरीज़ को आ रही है जो बिज़ी लाइफस्टाइल होने के चलते एक्सरसाइज नहीं कर पा रहे हैं या योगा प्राणायाम ये सब नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको क्या इसी तरह से ये क्योर कर सकते हैं इस बीमारी को, ये जो परेशानी है इसको?
देखिए, जो ये एक बात आती है कि बिजी लाइफ, हमें अपने स्वास्थ्य के लिए, अपने आप के लिए तो एक घंटे समय निकालना ही चाहिए।
जी।
अगर अगर हम इतने ज़्यादा बिजी हैं तो देर सबेर हमको इतना टाइम मिलने वाला है कि हम हॉस्पिटल में बिस्तर पर आराम कर रहे होंगे।
जी।
और ऐसा होता है। जो भी लोग बोलते हैं ना मेरे पास समय नहीं है, वो दो चार छः महीने पर हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं और फिर वहाँ पे फिर हफ्ते भर की छुट्टी लेकर ट्रीटमेंट कराते हैं।
जी।
फिर तो मजबूरी हो जाती है, फिर तो आपको अपना पेमेंट सैलरी कटवा कर भी आपको एडमिट होना पड़ता है।
बिल्कुल।
तो हम समझदार क्यों ना बने और रेगुलर लेवल पे आधे घंटे एक घंटे समय क्यों ना दें।
बिल्कुल।
और सभी योगा में, प्राणायाम में ध्यान सबसे अधिक महत्वपूर्ण है कि हम हर दिन meditation में जरूर बैठें, प्रकृति के पास जाएं। प्रकृति के पास जब जाते हैं तो हम जमीन पर लेटें। जब जमीन पर हम लेटते हैं तो हम पृथ्वी से, पृथ्वी से जुड़ाव को महसूस करें। पृथ्वी से अगर हम जुड़ाव कनेक्शन फील करते हैं तो हम पृथ्वी से प्राण ऊर्जा को ले सकते हैं। आप रोज प्रकृति के पास जाने की भी जरूरत नहीं है, सप्ताह में एक दिन भी गए तो भी आप उसको फील करें। और फिर जो पार्क में ज़मीन पर लेटने के बाद जो फीलिंग होती है वो आप अपने बिस्तर पर लेटे लेटे भी फील कर सकते हैं। फीलिंग में बहुत पावर है, हमें ये बात समझनी है। हम अपने माइंड के पावर का, फीलिंग के पावर का यूज करना सीखेंगे तो हम किसी भी परिस्थिति में प्राण ऊर्जा अपने भीतर बढ़ा सकते हैं। रात में जब सोते हैं, सोने से थोड़ी देर पहले का समय बहुत कीमती है। meditation के साथ, मेडिटेटिव माइंडसेट के साथ हमें ध्यान करते हुए या चिंतन मनन करते हुए, स्पिरिचुअल एक्सरसाइज करते हुए, स्पिरिचुअलिटी में जो भी आपको पसंद है वो करते हुए ही रात में सोना चाहिए। हम अगर मोबाइल देखते हुए सोते हैं तो समझिए कि आप एक बहुत कीमती समय है वो आप व्यर्थ गंवा रहे हैं। व्यस्त समय है तो भी हम सोते समय ध्यान में थोड़ी देर बैठ सकते हैं और पृथ्वी से ऊर्जा ले सकते हैं। अपने स्प्लीन को मजबूत करेंगे तो हम, हमें ये समस्या नहीं होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब इस सवाल के जवाब के लिए। आशा करती हूँ स्नेहलता जी आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। तो इसी के साथ डॉक्टर साहब बढ़ते हैं अब अगले सवाल की ओर। अगला सवाल जो हमारे व्यूअर ने भेजा है, उनकी समस्या ये है कि उनकी बेटी को कुछ प्रॉब्लम है। उनको ये है कि जो उनकी 12 साल की बेटी है, बहुत कम ही उम्र है और इस उम्र में उनको पैरालिसिस हुआ है। तो इसके लिए वो जान माफ़ी चाहूँगी, इसमें जो सवाल है ये है कि इनकी जो 12 साल की बेटी है उनको Thalassemia की प्रॉब्लम है और उनका वेट भी कम है और लेकिन वो एक्टिव बहुत है, तो इसमें उनको क्या करना चाहिए?
वेट कम होता है तो ये भी पृथ्वी ऊर्जा की कमी है। और यहाँ पे छोटे बच्चा, छोटे बच्चे की जब बात है तो फिर हम यहाँ पर पैंक्रियाज के पॉइंट पे जाएंगे।
जी। जी। जी।
हमारे पैर में S P four acupressure point होता है। हमारे जो पैर का जो गोरा हिस्सा है और जो सांवला हिस्सा है उसके जंक्शन पे S P four acupressure point होता है। S P four acupressure point को मसाज करेंगे तो इससे हमारा पैंक्रियाज मजबूत होगा। पैंक्रियाज जब मजबूत होगा तो भूख अच्छी लगेगी और वेट भी बढ़ेगा। S P four acupressure point को मसाज करने के साथ साथ एस पी फोर एंकल से चार अंगुल ऊपर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है acupressure point, S P six acupressure point को मसाज करना है। दोनों पैर में ये पॉइंट एक्यूप्रेशर पॉइंट करने हैं। राइट पैर में ये पैंक्रियाज को मजबूत करेगा, लेफ्ट पैर में स्प्लीन को मजबूत करेगा। और एस पी सिक्स को जब मसाज करेंगे तो ये किडनी को भी मजबूत करेगा। पैंक्रियाज मजबूत हो, किडनी मजबूत हो तो वेट नॉर्मल रहेगा। दोनों एक्यूप्रेशर पॉइंट को हम दो दो मिनट के लिए दिन में पाँच बार मसाज करें। और यहाँ पर हम कलर थेरेपी भी कर सकते हैं। एस पी फोर पर पीले रंग का कलर आएगा और एस पी सिक्स पर हम काले रंग की कलर थेरेपी कर सकते हैं। जो पृथ्वी प्राण को बढ़ाना है तो ब्लैक कलर या ब्लू कलर का यूज होता है। तो एस पी सिक्स पर हम ब्लैक कलर का यूज कर सकते हैं। जब हम उस ऊर्जा विज्ञान को अधिक समझें तो हम दूसरे एक्यूप्रेशर पॉइंट पर भी जा सकते हैं, लेकिन शुरुआती तौर पे सिर्फ एक या दो एक्यूप्रेशर पॉइंट हम समझकर उसको नियमित रूप से करें तो हम फायदा पाएंगे। साथ में ध्यान में बैठना चाहिए। अपने बच्चे के साथ आप ध्यान में बैठिए। दो लोग ध्यान में बैठते हैं तो ध्यान ज़्यादा शक्तिशाली होता है। बच्चा थोड़ा कम ध्यान में भी बैठे तो भी चलेगा। बड़े को एक घंटे ध्यान में बैठना चाहिए, बच्चा अगर पंद्रह मिनट भी ध्यान में बैठे तो वो ओके है। ध्यान में हम पृथ्वी से जुड़ाव को महसूस करें। पृथ्वी से जुड़ाव महसूस करेंगे तो हमारा वजन नॉर्मल होगा। पहले जो भी डॉक्टर ने कहा हो, जो भी डायग्नोसिस की करी हो, यह बात हम ध्यान में रखें। कोई भी कंडीशन हो उसको हील किया जा सकता है, बशर्ते आप नियमित रूप से ध्यान को अपनाते हैं और साथ ही साथ ऊर्जा विज्ञान को समझते हैं कि मुझे अपने भीतर कौन सी ऊर्जा को संतुलित करना है। वजन बढ़ाने के लिए हमें पृथ्वी प्राण को बढ़ाना है और उसके लिए पैंक्रियाज और किडनी पर काम करना है।
डॉक्टर साहब, इनको अ, मैं आपसे जानना चाहूँगी, जैसे बच्चे का वज़न कम है, अभी उम्र जो है 12 साल की है, तो अभी इनकी एक समस्या और है कि इनकी हाइट भी कम है, तो अभी उम्र तो बच्चे की कम है, तो हाइट कब तक बढ़ती है? और इसके बारे में आपसे जानना चाहूँगी कि अगर उनको ऐसा लगता है कि बच्चे की हाइट कम है तो इसके लिए वो क्या करें?
हमारे स्पाइन, हमारी जो हाइट होती है मेनली हमारे स्पाइन की वजह से होती है।
जी।
और स्पाइन में जो वर्टिब्रा होता है उसकी जो हाइट अठारह साल तक, बाईस साल तक, पच्चीस साल तक, उस एज तक स्पाइन का ग्रोथ होता है।
जी।
तब तक हाइट आराम से बढ़ सकती है। अठारह से पहले तो हाइट श्योर शॉट बढ़ सकती है।
तो यहाँ जो वर्टिब्रा है, वर्टिब्रा एक तरह का बोन है, हड्डी है, और बोन के लिए एनर्जी मेडिसिन में हम किडनी को रिस्पॉन्सिबल मानते हैं। एलोपैथी साइंस में, मेडिकल साइंस में भी किडनी में आ, से कैल्शियम हार्मोन का, कैल्शियम का रेगुलेशन होता है और बोन में भी कैल्शियम होता है। तो एलोपैथी साइंस से भी किडनी का ही रोल है। तो किडनी को मजबूत करना है, किडनी के एक्यूप्रेशर पॉइंट के वन पर हम काम कर सकते हैं। पैर में के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है। चूंकि ये गर्ल लड़की है तो यहाँ पर बाएं पैर की के वन पर काम करना चाहिए। के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट हमारे तलवे में होता है। तलवे में के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट को आप जब मसाज करेंगे, दो दो मिनट का मसाज करना है और 24 घंटे में 5 बार करना है। के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट को जब रेगुलर मसाज किया जाए तो इससे हाइट बढ़ सकती है। K one acupressure point kidney meridian का पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट है, लेकिन साइड का यहाँ ध्यान रहे, लड़की के मामले में बाएं पैर को में का ही सिर्फ करना है। बॉयज का मामला हो तो सिर्फ राइट पैर का आएगा। किडनी के एक्यूप्रेशर पॉइंट में साइड का महत्व बहुत बार होता है कि लेफ्ट करें कि राइट करें, तो इससे उनकी हाइट बढ़ सकती है। साथ ही साथ थोड़ा खेल कूद में रहना चाहिए। वैसे खेल कूद जिसमें उछलना कूदना पड़ता है, जैसे स्विमिंग है या बास्केटबॉल है, अगर बच्चा करे, या सिंपल रस्सी कूद है जिसमें भी उछलने कूदने की एक्टिविटी होती है, जितना एक्सरसाइज जाए, स्पोर्ट्स में जाए, तो उससे स्पाइन को के लंबे होने की संभावना रहती है, तो हाइट उससे बढ़ सकती है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस सवाल के जवाब के लिए। आशा करते हैं कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। इसी के साथ अब बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। डॉक्टर साहब, अगला सवाल जो है वो हमारे एक व्यूअर का है जिनकी उम्र 48 वर्ष है। इनकी समस्या है कि इनको कान में अजीब सी आवाज़ आती है, टिन टिन करके कुछ आवाज़ आती है। तो पहले तो इस बीमारी या जो भी समस्या है इसके बारे में बताएं और फिर इसका समाधान।
इसको Tinnitus कहा जाता है, कान में आवाज़ की प्रॉब्लम, आवाज़ आती रहती है।
जी।
और इसको बहुत सारे लोग अध्यात्म में कहते हैं कि क्या ये अनहद नाद है।
जी।
देखिए, रोग क्या रोग है और क्या अध्यात्म है, ये तो आपको समझना चाहिए। क्या आपके ध्यान में आप आनंद को महसूस कर रहे हैं? वैसे अभी इस सवाल में तो आपको स्पष्ट है कि आपके लिए ये रोग है। अगर ध्यान में आनंद आ रहा है तो हो सकता है वो अनहद की नाद हो, लेकिन अगर आपको जो आवाज़ सुनाई दे रही है टिन टिन, अगर उससे अगर आपका लाइफ डिस्टर्ब हो रहा है फिर तो वो एक रोग है। अगर रोग है तो उसका कुछ कारण होगा, और यहाँ पर कारण जो है, जो कानों में आवाज़ की समस्या आती है, ये किडनी की कमजोरी बताती है। किडनी को अगर मजबूत करें किडनी की नाड़ियों पर मसाज करें तो उससे किडनी मजबूत हो सकती है। ध्यान के बाद अपनी किडनी पर हाथ रखें, आगे से या पीछे से, और आप भाव करें कि मेरी किडनी जो है वो उसकी प्राण ऊर्जा बढ़ रही है। किडनी के प्राण ऊर्जा बढ़ेगी और साथ ही साथ आप बाद में किडनी के प्राण ऊर्जा को बढ़ाने के बाद आप हाथों, आंखों, कानों पर भी हाथ रख सकते हैं कि मेरी कानों की प्राण ऊर्जा संतुलित हो। पैर में के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है, किडनी वन, किडनी का पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट, उसको भी हम मसाज कर सकते हैं, उससे भी हमारी किडनी का एक्यूप्रेशर, किडनी की नाड़ी में ऊर्जा का संचार बढ़ेगा। यहाँ पर थोड़ा हम साइड को समझें, चूंकि पुरुष का सवाल है ये, तो इन किडनी यानी कि बाएं पैर में के वन एक्यूप्रेशर पॉइंट का मसाज किया जाना चाहिए। वैसे अगर साइड का ध्यान अगर आप ना भी रखें तो भी यहाँ पर आपको फायदा मिल सकता है। पुरुषों में Tinnitus की प्रॉब्लम जनरली ज़्यादा होती है, वैसे इंटरेस्टिंग ऐसा ऐसा कोई कारण नहीं है। वैसे किडनी के अलावा दूसरी समस्या भी कभी-कभी होती है, कभी-कभी लीवर की भी प्रॉब्लम होती है। किडनी के पर काम करने के बाद अगर आपको बदलाव एक महीने अगर आप रेगुलर काम करते हैं, अगर आपको बदलाव आ रहा है तो अच्छी बात है, उस पर काम करते रहिए। अगर बदलाव नहीं आ रहा है तो फिर लीवर के पर भी काम करना पड़ेगा। लेकिन किडनी पर काम करते ही बहुत बहुत लोगों को रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है। हमें अपने इंटरनल ऑर्गन्स को समझना ज़रूरी है, चक्रों को समझना ज़रूरी है। अगर हम अपने अंदरूनी ऑर्गन्स का, चक्रों का ध्यान रखेंगे तो हम हम हर एक रोग को ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर हमें किडनी को ठीक करना है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस सवाल का जवाब इतने सरल तरह से दिया। तो आशा करती हूँ व्यूअर्स आपको आपके सवालों के जवाब मिल रहे होंगे और जिनको उनके सवालों के जवाब नहीं मिल रहे वो निश्चिंत रहें। हो सकता है आ, आने वाले सेशन में आपका सवाल हो या फिर अगर आपका सवाल का जवाब आपको इस एपिसोड में नहीं मिलेगा तो डेफिनेटली अगले एपिसोड में आपको ज़रूर आपके सवाल का जवाब मिलेगा। और जिन व्यूअर्स ने अभी तक अपना सवाल, अपने स्वास्थ्य से संबंधित सवाल हमें नहीं भेजा है, वो चिंतित ना हो। आपकी टीवी स्क्रीन्स पर हमारा व्हाट्सएप नंबर फ्लैश हो रहा है, आप इस व्हाट्सएप नंबर पर अपना सवाल भेज सकते हैं। इसके लिए आपको आपका जो सवाल का फॉर्मेट रहेगा, सवाल भेजने का जो फॉर्मेट रहेगा, सबसे पहले आपको अपना नाम मेंशन करना है, उसके बाद आपकी उम्र और उसके बाद आप किस शहर से या किस स्टेट से बिलोंग करते हैं वो आपको मेंशन करना है। इसके बाद यदि आपको कोई एक बीमारी है तो उसे मेंशन कीजिए, यदि एक से ज़्यादा बीमारी है तो क्रमबद्ध तरह से उन सभी को मेंशन कीजिए, सबसे पुरानी बीमारी को सबसे पहले मेंशन कीजिए। तो इसी के साथ अब बढ़ते हैं आगे की सवाल की ओर।
डॉक्टर साहब, अगला जो सवाल है, ये जो हमारे व्यूअर हैं इनको प्रॉब्लम आ रही है, Muscle Stiffness की प्रॉब्लम आ रही है। इनका कहना है कि ये वॉक करने के लिए नहीं जाते हैं, इनके शोल्डर और थाई में बहुत ज़्यादा पेन होता है। अभी इनको जो प्रेजेंट में प्रॉब्लम है, इनको थाइस में और काफ मसल मसल में टाइटनेस बहुत ज़्यादा फील होती है, तो कृपया इसका समाधान बताएं।
मसल में जो टाइटनेस होता है उसे ऊर्जा चिकित्सा में हम सूर्य प्राण की कमी मानते हैं।
जी।
तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा एक्सरसाइज करना है, थोड़ा सूर्य प्रकाश में जाना है।
जी।
हर दिन हर व्यक्ति को 10 मिनट के लिए, 15 मिनट के लिए सूर्य प्रकाश में जाना ही चाहिए। हम अपनी ज़िंदगी में अस्त व्यस्त हैं, नहीं जाते हैं, सबको जाए, जाए, जाएंगे, अपने आप को बेहतर रखेंगे। और जिनको Muscle Stiffness है उनके लिए तो बहुत ज़रूरी है, आप कम से कम 15 मिनट के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे के लिए, 15 मिनट से आधे घंटे के लिए आप सूर्य प्रकाश में जाएं और सूर्य की ऊर्जा को अपने शरीर पर, अपने स्किन पर महसूस करें। और जब सूर्य का तापमान, सूर्य सूर्य के प्रकाश में थोड़ी सी तापमान और थोड़ी सी गर्मी होती है, उस गर्मी के साथ आप ये भाव करें कि सूर्य आपका मित्र है और ये सूर्य की ऊर्जा, सूर्य की रोशनी आपके मसल्स को हील करने वाली है, हील कर रही है। इस भाव के साथ हम सूर्य प्रकाश को लेंगे तो यह यांग ची के बढ़ने से Muscle Stiffness कम होगा। साथ ही साथ आपको सूक्ष्म व्यायाम करना चाहिए, अपने हाथों और पैरों की उंगलियों को मूव करना चाहिए। जब हम जॉइंट्स को मूव करते हैं, हर एक जॉइंट्स को वैसे हम मूव करेंगे तो हमारे शरीर में विंड ची, सूर्य प्राण बढ़ेगा। हाथों की उंगलियों का और पैरों की उंगलियों का अधिक महत्व है, क्योंकि यहाँ पर एक बार हम करेंगे तो कई सारे जॉइंट्स मूव हो रहे हैं। वैसे बॉडी में हम कोई भी जॉइंट्स मूव करें तो उससे विंड ची बढ़ती है, सूर्य प्राण बढ़ता है। इसके अलावा आपको अपने भोजन में सब्जियों का प्रयोग, बासी भोजन आपको अवॉइड करना है और भोजन दिन में ही करना है। भोजन करने का जो मुख्य समय होता है वो दिन में होता है, क्योंकि दिन में जब सूर्य है तो हमारी जठराग्नि अच्छी होती है। रात में सूर्यास्त हो गया, जितना हम रात में भोजन, देर भोजन करते हैं, उतनी जठराग्नि हमारी नींद में हम आराम करना होता है, तो जठराग्नि उतनी प्रखर नहीं रहती। और जो हम भोजन को प्रेम से हम करें, प्यार के साथ करें, रेस्पेक्ट के साथ करें, प्रार्थना भाव के साथ करें। हम भोजन को, बहुत लोग सिर्फ भोजन को निगलते हैं, भोजन को बहुत भाव से करेंगे तो वो उसके अंदर हीलिंग इफेक्ट आता है।
सूर्य प्राण को बढ़ाएं। एक्यूप्रेशर पॉइंट की भी हम थोड़ी बात कर लें। हमारे पैर में G B forty one acupressure point होता है और हमारे हाथ में T W three acupressure point, ये विंड ची का पॉइंट है। G B forty one acupressure point और T W three acupressure point को भी आप मसाज कर सकते हैं। G B forty three acupressure point जो है पैर की छोटी उंगली आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, सबसे छोटी उंगली और उसके बगल की उंगली के बीच में लाल रंग से दिख रहा है। आपको इसे मसाज करना है दो दो मिनट के लिए दिन में पांच बार, और आप यहाँ पे लाल रंग भी लगा सकते हैं। लाल रंग लगाने से हमारे भीतर फायर ची, सूर्य प्राण बढ़ता है। जो लाल रंग होगा वो लगभग छः घंटे के लिए होना चाहिए। और कलर थेरेपी मुख्यतः दिन में ही की जाती है, रात में जब अंधेरा है तो कलर हम लगाएं उसका इफेक्ट नहीं आता है। जी बी फोर्टी वन के साथ हमें हमारे पैर पर, हमारे हाथों में छोटी उंगली और बगल की उंगली, लिटिल फिंगर और रिंग फिंगर के बीच में जो स्पेस है, यहाँ पर हम मसाज कर सकते हैं। ये टी डब्ल्यू थ्री का एक्यूप्रेशर पॉइंट है। इसे जब मसाज करेंगे तो इससे भी जो जी बी फोर्टी वन को मसाज करने से पैर में इफेक्ट आ रहा है, इसको मसाज करने से हमारे हाथ में अपर बॉडी में इफेक्ट आएगा और स्टिफनेस जो है वो कम होगी। और साथ में आप ध्यान का भी प्रयोग करते रहें, आपको फ़ायदा ज़रूर होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने सवाल का भी जवाब दिया, क्योंकि आजकल ये प्रॉब्लम बहुत से लोगों में देखी जा रही है Muscle Stiffness की। आशा करते हैं कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। इसी के साथ डॉक्टर साहब अब अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल भेजा है सुनीता कुमारी जी ने, इनकी उम्र 53 इयर्स है। इनका कहना है कि इनको इनका जो 19 जून को इनका एक्सीडेंट हुआ था और उसके बाद से इनके कंधे पर, चेस्ट पर, थाई पर और हिप पर, इसके साथ ही पैरों में लेफ्ट साइड में ज़्यादा चोटें आई थी, काफ़ी चोटें आई थी। और अभी अभी इनके साथ जो प्रॉब्लम वो ये आ रही है कि अभी इनको ना पेन बहुत ज़्यादा होता है। जब भी दवाई खाती हैं तब उसका जब तक असर रहता है तब तक इनको पेन नहीं रहता, जैसे ही जैसे दवाई का असर ख़त्म होता है इनका पेन फिर से बढ़ने लगता है और फिर ये सो भी नहीं पाती, किसी भी करवट लें, कोई भी करवट लें, लेकिन ये सो नहीं पाती हैं। तो इसके लिए प्लीज़ आप कुछ समाधान बताएं।
यहाँ तो बात एक समझनी है कि दवाइयों से आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है।
जी।
दवा बस आपके पेन का सिग्नल आपके ब्रेन तक पहुंचने नहीं देता है। यहाँ पर जो हीलिंग है, जो चोट जो लगी है, चोट जब तक हीलिंग नहीं हो जाती तब तक थोड़ी देर तक समस्या रह सकती है।
जी।
हीलिंग को हमें तेज करने की ज़रूरत है और हीलिंग को तेज करने के लिए हल्दी का प्रयोग सबसे अच्छा माना जाता है। हल्दी लेना लेना चाहिए। हल्दी को हम किसी भी तरह से ले सकते हैं।
जी।
हल्दी का प्रयोग अपनी सब्जियों में इन दिनों हम बढ़ा सकते हैं। हल्दी जो है वो हीलिंग को तेज करती है। साथ ही साथ आपको योग निद्रा का अभ्यास करना चाहिए। योग निद्रा जो है वो हमारे शरीर को रिलैक्स करवाता है और योग निद्रा की जो एडवांस क्रियाएं होती हैं उसमें विजुलाइजेशन का प्रयोग होता है, तो उससे हम बहुत अच्छे रिलैक्स हो जा हो जाते हैं और उससे हमारी हीलिंग हो पाती है। तो योग निद्रा का प्रयोग करें। योग निद्रा का प्रयोग दिन में हम दो बार भी कर सकते हैं।
यूट्यूब पर मेरी आवाज़ में योग निद्रा है, कई लोगों की आवाज़ में योग निद्रा है। योग निद्रा आप करें। एक्यूप्रेशर पॉइंट पर हम आए तो हमारे हाथ पर एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है एल आई फोर। इस L I four acupressure point पे आपको बर्फ लगाना चाहिए। दोनों हाथ में आपको एल आई फोर पे बर्फ लगाना है। कोई कोई रुमाल में, कोई भी कपड़े में आप रखें बर्फ़ को और यहाँ पर दो मिनट से लेकर पाँच मिनट तक बस रखे रहें। आपको यहाँ पर दबाना नहीं है, यहाँ पे आपको सिडेट करना है। सिडेट करने के लिए अगर हम हाथ से करते हैं तो कंटिन्यूस प्रेशर करना है, लगातार दबाव देना है, और बर्फ़ से अगर हम टच किए रहते हैं तो उससे ये सिडेट होता है। दोनों हाथ में हम एल आई फोर को सिडेट करेंगे तो इससे पेन में, दर्द में राहत मिलती है। एल आई फोर एक ऐसा पॉइंट है जो हर तरह के दर्द में काम आ सकता है, लेकिन हाँ, हम यहाँ पर चोट का दर्द है तो हीलिंग जब तक थोड़ी सी इंटरनली नहीं हो जाए तब तक थोड़ा थोड़ा थोड़ी कुछ दिनों तक तकलीफ रह सकती है। थोड़ा धैर्य रखें, हीलिंग हो जाएगी, दर्द बंद हो जाएगा। दर्द को पेन किलर टैबलेट से अवॉइड ना करें, उससे बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं होता है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस सवाल का जवाब दिया। तो आ, हमको अगर हमको बहुत ज़्यादा पेन होता है तो हमको ध्यान करने की और प्राणायाम करने की आवश्यकता है, जैसे कि आपने बताया।
योग निद्रा करने की आवश्यकता जी।
योग निद्रा करने की भी आवश्यकता है। योग निद्रा के बारे में डॉक्टर साहब थोड़ा सा बताएंगे, क्योंकि अभी जो हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं उनको ये चीज़ क्लियर हो जाए, क्योंकि बाद में ऐसा होता है हम लोग थोड़ा सा आलस आ ही जाता है, बाद में हम सर्च करने के बजाय अगर आप हमें थोड़ा सा शॉर्ट में बता देंगे कि योग निद्रा क्या होता है तो वो मुझे लगता है कि हमारे व्यूअर्स को काफ़ी हेल्प करेगा।
योग निद्रा गाइडेड रिलैक्सेशन का मेथड होता है।
जी।
शुरुआती तौर पे तो हम ऑडियो के साथ ही कर सकते हैं या किसी योग प्रशिक्षक के मार्गदर्शन में।
जी।
यूट्यूब पर मेरी आवाज़ में योग निद्रा का रिकॉर्डिंग है, या और भी किसी भी योगा टीचर का, सभी फेमस, सभी बड़े योगा टीचर ने अपनी आवाज़ में योग निद्रा यूट्यूब पर रखा हुआ है। गाइडेड योग निद्रा, गाइडेड रिलैक्सेशन को सुनते हुए हम अपने आप को रिलैक्स करते हैं। जो चोट लगा है वो एक तरह का इन्फ्लामेशन है, सूजन है, और जब हम रिलैक्स करते हैं तो उससे सूजन कम होता है। बेसिक योग निद्रा में सिर्फ रिलैक्सेशन होता है। इंटरमीडिएट और एडवांस योग निद्रा में साथ साथ विजुलाइजेशन का प्रयोग होता है। आप हरियाली में हैं, आप प्रकृति में हैं। जब हम विजुलाइज करते हैं तो विजुलाइजेशन भी हमारी हीलिंग में बहुत हेल्प करता है। योग निद्रा को इंग्लिश में हम प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन कह सकते हैं, पीएमआर।
पीएमआर पर बहुत रिसर्च हुआ है, खासकर डॉक्टर हर्बर्ट बेंसन के द्वारा। योग निद्रा हमें बहुत हेल्प करता है। PMR doctor Herbert Benson Harvard में कार्डियोलॉजिस्ट हुए और meditation पर जो शुरुआती रिसर्च है उसमें वो एक रिसर्चर हैं जिन्होंने कई डिकेड meditation, योग निद्रा, पीएमआर पर रिसर्च करने में लगाया है। पीएमआर का बहुत हीलिंग इफेक्ट है, ज़बरदस्त हीलिंग इफेक्ट है योग निद्रा का। हम उसे जब रेगुलर रूप से करेंगे तो हम रियलाइज कर पाएंगे इससे कितना फ़ायदा होता है। योग निद्रा को जनरली दिन में किया जाता है, 24 घंटे में वैसे कभी भी कर सकते हैं। योग निद्रा में हम लेट कर करते हैं। जब लेट कर योग निद्रा किया जा रहा हो तो उससे आप आपका मन शांत होता रहता है। अगर आप समझ जाते हैं कि हमें अपने शरीर के मसल्स को, शरीर के एक एक पार्ट्स को रिलैक्स करना है, तो फिर आप उस प्रोसेस को खुद से बैठकर भी कर सकते हैं। बैठकर योग निद्रा करने में कोई बुराई नहीं है। कभी-कभी कुछ लोग मेरे पास ऐसा आते हैं कि आपने बताया डॉक्टर साहब योग निद्रा करना है, मैं तो एक पोस्चर में लेट नहीं पाती। देखिए, आइडियल है कि हम एक पोस्चर में लेटे रहें, लेकिन अगर एक पोस्चर में अगर आप नहीं लेट पाते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप योग निद्रा नहीं कर सकते। योग निद्रा में हमें अपने शरीर के एक एक मसल्स को, एक एक बॉडी पार्ट को रिलैक्स किया जाता है। अगर आपको बीच में करवट बदलना पड़ता है, हिलना पड़ता है तो इट्स ओके, लेकिन आप ये कोशिश करें कि आप अगर आपको करवट लेना पड़ा, हिलना पड़ा, तो आप उसको मेन योग निद्रा के प्रैक्टिस के रूप में काउंट ना करें। बाद में आप फिर से योग निद्रा में बैठ जाएं, फिर से योग निद्रा का अभ्यास कर लें। देखिए, अगर क्वालिटी आपको लगता है कि आइडियल वे में जो योग निद्रा होना चाहिए वो मैंने नहीं किया, दो बार तो हम कर लेंगे, तब तो कुछ इफेक्ट आ जाएगा। आइडियल के चक्कर में अगर आप एक बार एक पोस्चर में स्टैटिक रहकर, स्थिर रहकर योग निद्रा नहीं कर पाते, इसका यह मतलब नहीं कि आपको योग निद्रा करना ही नहीं है। आप करना है, लेकिन दो बार करना है। बैठ कर करें, लेट कर करें, किसी भी तरह से करें। और आप जब अपने बॉडी के मसल्स को रिलैक्स करेंगे और जो इंटरमीडिएट और एडवांस योग निद्रा में जो विजुलाइजेशन का प्रयोग आता है वो विजुलाइजेशन में जाएंगे, तो इससे आपको बहुत हीलिंग होगी। पेन किलर टैबलेट से ज़्यादा हीलिंग आपको योग निद्रा दे सकता है। इसका रेगुलर प्रयोग करें और फायदा उठाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब। आशा करती हूँ सुनीता जी आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपको जो ज़रूरत है, सबसे पहले आपको योग निद्रा का अभ्यास करना है और इसको रेगुलर करना है, जिससे कि आपको आपके दर्द में छुटकारा मिलेगा और कमी भी आपको महसूस होगी। इसके साथ ही डॉक्टर साहब अब बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल जो हमारे व्यूअर हैं उन्होंने भेजा है, इनकी समस्या है कि इनकी जो बेटी है, सत्रह साल की बेटी है, उसको फेस पर पैरालिसिस हो गया है। इसके लिए इनको क्या करना चाहिए? सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जो इतनी कम उम्र में इनको फेस पे पैरालिसिस की प्रॉब्लम हुई है, ये किस तरह से संभव है?
देखिए, ये जो Face Paralysis है, इसके लिए मेडिकल में टर्म होता है बेल्स पाल्सी।
जी। जी।
हमारे फेस का किसी एक तरफ का मसल ने काम करना बंद कर देता है।
जी।
तो ये हमें तो एक बात समझनी चाहिए कि जो रोग होता है उसका उम्र से कोई संबंध नहीं है, छोटी उम्र में भी रोग हो सकता है। ये सोसाइटी के माइंडसेट कि कम उम्र में रोग हो जाता है, ये बहुत अच्छी बात नहीं है।
जी।
और बात एक यहाँ पर यह भी है कि ज़्यादातर लोग तो ज़िंदगी बस काट रहे हैं, हेल्थ को प्रायोरिटी में रखना ये तो हम करते नहीं हैं।
बिल्कुल।
जब तक नाक से पानी ऊपर नहीं जाता है, यानी कि जब कोई दर्द आपके जीवन में नहीं, आपकी लाइफ को क्रिपल करने लग जाए, आपको दर्द इतना हो जाए कि अब असहनीय है या आपको छुट्टी लेनी पड़ती है, तब तक हम उसको इग्नोर करते रहते हैं। एक हेल्दी जीवन क्या होता है, हम कहाँ विचार विमर्श करते हैं, बस खा रहे हैं, पी रहे हैं और ज़िंदगी काट रहे हैं। ज़िंदगी में पैसे से ज़्यादा महत्वपूर्ण हेल्थ है। हेल्थ को प्रायोरिटी पर रखते हुए ज़िंदगी काटे नहीं, अपनी लाइफ को अच्छा बनाएं। हमेशा चिंतन मन करते रहें, मैं अपने आप को बेहतर कैसे बना सकती हूँ, मैं अपने आप को, अपने परिवार को, हेल्थ को बेहतर कैसे कर सकती हूँ। और उसमें ध्यान सबसे अच्छा माध्यम है जिससे हम अपने आप को हेल्दी कर सकते हैं, अपने आप को फिजिकली और मेंटली फिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो बेल्स पाल्सी फेशियल पैरालिसिस है, तो यहाँ ध्यान का तो खैर अभ्यास करना ही है। सूर्य प्राण इस रीजन में हमें बढ़ाना है। सूर्य प्राण बढ़ाने के लिए हमारी आंखों के नीचे एक पॉइंट होता है एस टी थ्री, जिस तरफ की फेशियल पैरालिसिस हो, बेल्स पाल्सी हो, उस तरफ आपको S T three acupressure point को मसाज करना है। S T three acupressure point हमारे पूरे फेस में ची को बैलेंस करता है और इससे आप S T three acupressure point को आप यूं मसाज कर सकते हैं। S T three acupressure point पर जहां पर मैं अंगुली फिंगर से टच कर रहा हूं, यहां पर आप ग्रीन कलर, एक दिन ग्रीन कलर और एक दिन में रेड कलर आपका प्रयोग करेंगे। जब आप हरा रंग लगाते हैं तो उससे विंड ची बढ़ती है। एक दिन हरा रंग लगाएंगे और एक दिन लाल रंग लगाएंगे S T three acupressure point पे, और रंग जो है वो छः घंटे के लिए होना चाहिए। फेस पर एक्यूप्रेशर पॉइंट के अलावा हम अपने हाथ पे एल आई फोर पर एक्यूप्रेशर पॉइंट करें। L I four L I meridian का चौथा पॉइंट है। फेस के हर एक चीज़ों के लिए, अपर बॉडी के हर एक चीज़ों के लिए एल आई फोर बहुत काम आता है। इसका जिक्र दर्जनों बार आएगा। इस एल आई फोर पॉइंट को हमें टोन करना है। पहले केस में जब अभी हम दर्द की चर्चा कर रहे थे तो वहाँ पे सिडेट करना था, दबा के रखना था, बर्फ लगाना था। लेकिन यहाँ पर जब फेशियल पैरालिसिस है, बेल्स पाल्सी है, तो यहाँ पर मसाज करना, यहाँ पे बर्फ नहीं लगाना है, यहाँ पर हमें मसाज करना है, टोन करना है, दबाना है, छोड़ना है, दबाना है, छोड़ना है। और यहाँ भी हम ग्रीन कलर और रेड कलर का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ग्रीन कलर और रेड कलर लगाने से विंड ची बढ़ती है, फायर ची बढ़ती है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है और पैरालिसिस जो है वो दूर होती है।
मेडिकल में कई सारे कारण बताए जाते हैं कि वायरस के कारण हो जाता है और इडियोपैथिक भी बहुत सारा चीज़ होता है एलोपैथी के सिस्टम में, लेकिन ऊर्जा विज्ञान में तो हम एलोपै हम इडियोपैथिक किसी भी चीज़ को नहीं मानते। हम इस बात को मानते हैं कि आप अपने जीवन को ठीक से नहीं जी रहे, ज़िंदगी काट रहे हैं, तो कभी ना कभी कोई ना कोई प्रॉब्लम तो प्रकट होती है। हर हर व्यक्ति के जीवन में हर दिन ध्यान होना चाहिए ताकि आप अपनी ऊर्जा को संतुलित रखें। हम लाइफ को काटते हैं, अपने लिए समय नहीं देते, ध्यान के लिए समय नहीं निकालते, तो प्रॉब्लम देर सबेर तो हमें फेस करनी पड़ेगी। तो जब जब जागे तब सवेरा, आज से डिसाइड करें कि meditation को रेगुलर में बैठना है, अपनी ऊर्जा को संतुलित रखें और अभी फ़िलहाल सूर्य प्राण को L I four acupressure point से और S T three acupressure point से मसाज करके बढ़ा लें, आप ठीक हो जाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने इस समस्या का इतना सरल तरह से उपचार बता दिया, क्योंकि ऐसा होता है कि जब बच्चों की बात आती है तो पेरेंट्स बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं, और अब आपने इतने आसानी से और इतने जो पॉइंट्स बताए हैं, ऊर्जा को बैलेंस करना बताया है, तो मुझे लगता है कि जो ये व्यूअर जिन्होंने ये सवाल भेजा है उनको ये सवाल का जवाब मिल गया होगा और वो इन चीज़ों को अपने जीवन में अपनाएंगे, जिससे कि उनकी जो बेटी है उनकी तबीयत में जल्द ही सुधार उनको देखने को मिले।
हाँ।
हम भी आशा करते हैं कि आपकी जो बेटी है उनको जो समस्या है उनकी समस्या में जल्द ही उनको जो फ़ायदे हैं इससे देखने को आपको मिले। तो डॉक्टर साहब इसके साथ ही बढ़ते हैं अब अगले सवाल की ओर। अगला सवाल जो है 60 वर्षीय महिला का है, ये फरीदाबाद से हैं। इनकी समस्या है कि अ, 2015 में इनका Appendix का ऑपरेशन हुआ था, फिर 2007 में इनका फाइब्रॉइड का ऑपरेशन हुआ था। उसके बाद से इनको जो इनकी स्पाइन है उसमें प्रॉब्लम आने लगी। इन्होंने 3 बार एमआरआई भी करवाया और उसके बाद पता चला कि इनको एल फोर, एल फाइव और एस वन की प्रॉब्लम है, तो जिसकी वजह से इनको बैठने में प्रॉब्लम होती है, खड़े होने में प्रॉब्लम होती है और Lower back pain रहता है। उसके बाद इनके विज़न में प्रॉब्लम होने लगी, तो उन्होंने जब चेक कराया तो इनको Retina की प्रॉब्लम सामने आई कि इनके Retina में प्रॉब्लम है। इसके साथ ही डॉक्टर साहब अब इनका जो मेन फोकस है, जो प्रॉब्लम ज़्यादा इनको बढ़ रही है, वो है कि इनका जो लोअर लेग्स में पेन होता है, स्पाइन की वजह से इनको लोअर लेग्स में पेन होता है, लोअर बैक में पेन होता है। ये रेगुलरली प्राणायाम करती हैं और योगा भी करते हैं, लेकिन इससे भी इनको थोड़ा सा समस्या भी आ रही है। तो आप कृपया आप इसको बताएं कि इसको हम ध्यान से या फिर और किसी मेथड से किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं।
देखिए अंशिका जी, यहाँ पर जो एक समझ बात हमें समझनी है, हम प्रकृति में कोई भी हमारा ऑर्गन यूं ही नहीं होता।
जी।
ये एलोपैथी के सिस्टम में बहुत ज़्यादा फोकस कर दिया गया है कि अब उम्र हो गई है, अगर रिप्रोडक्टिव एज पार कर चुकी है महिला, जितने बच्चे होने हैं हो गए हैं, अब ज़रूरत नहीं है तो यूट्रस को निकाल दो, फाइब्रॉइड है तो यूट्रस को निकाल दो।
यूट्रस को निकाल दिया, फाइब्रॉइड की समस्या तो चली गई, ठीक हो गई, लेकिन आपके इंटरनली जो जो डैमेज हो गया उसके कारण से बैक पेन का इशू आ गया है, आ रहा है। आपके बैक पेन में यूट्रस का जो फाइब्रॉइड का जो ऑपरेशन हुआ है वह भी एक कारण है। एलोपैथी वाले इस बात को नहीं मानेंगे, क्योंकि वहाँ पर वो इस गायनी वाले इस केस को रेफर कर देते हैं कि ये बोन की दिक्कत है, आप ऑर्थो वाले के पास जाएं। पेशेंट बस एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट, एक डॉक्टर से दूसरे डॉक्टर के पास चक्कर लगाते रहता है और जब थक जाता है तो घर आकर फिर वो सबको कंप्लेन करते रहता है कि डॉक्टर ख़राब है, किस्मत ख़राब है, भगवान ख़राब है। हमने ये नहीं सोचा कि हमने जो प्रकृति के दिए गए, भगवान के दिए गए ऑर्गन के साथ जो छेड़छाड़ किया, उसका कॉन्सिक्वेंस लॉन्ग टर्म क्या हो सकता है। यहाँ पर आपको अब खैर ऑपरेशन हो गया, अब तो कुछ नहीं कर सकते। यह दूसरे लोगों के लिए जो भी व्यूअर्स देख रहे हैं उनके लिए एक वार्निंग है कि हम ऑपरेशन को पोस्टपोन करें जहां तक कर सकते हैं। अगर हम अपने आप को ठीक नहीं करते प्राकृतिक तरीके से तो यह समस्या हमारे जीवन में आती ही है। अब यहाँ पर यूट्रस नहीं है, लेकिन एनर्जी लेवल पे हमें जो यूट्रस के लिए जो एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है वो करके हमें उसकी भरपाई को पूरा करना पड़ेगा। हमारे हाथ पे T W five acupressure point होता है। T W five acupressure point हमारी कलाई पर बाहर की तरफ है। बाहर की तरफ मतलब ये अंदर का तरफ है, गोरा हिस्सा, और नाखून की तरफ वाला बाहर हिस्सा। बाहर की तरफ ये T W five acupressure point है। यहाँ पर कलाई पर चौड़ाई से सेंटर और रिस्ट से तीन अंगुल के डिफरेंस पे इस एक्यूप्रेशर पॉइंट को आप अच्छे से पालपेट करेंगे दोनों हाथों में, आपको कहीं ना कहीं पर दर्द जरूर मिलेगा। जहां पर आपको दर्द मिले, T W five acupressure point आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसका आप फोटो लेकर सेव कर सकते हैं। और इस एक्यूप्रेशर पॉइंट पर मसाज आप एक बार में लगभग दो मिनट के लिए और इसे चौबीस घंटे में पाँच बार के लिए मसाज करें। T W five acupressure point करने से जो यूट्रस के ऑपरेशन हो जाने के बाद जो कमी है या ऐसे भी कमी हो सकती है, यांग ची को बढ़ाएगा ये। T W five acupressure point को दिन में पाँच बार मसाज करें। और आप योगा करते हैं तो टी डब्ल्यू आप ताड़ासन का प्रयोग थोड़ा अधिक करें। दिन में दो बार आप दस दस राउंड ताड़ासन के जरूर करें। आप करते ही होंगे, लेकिन उसको अधिक फ्रिक्वेंसी में करना है। और अपने माइंडसेट पे भी काम कर सकते हैं आप, अफर्मेशन पे। हमें ये जानना है हम कभी कमज़ोर नहीं हैं किसी भी तरह से। हमारे भीतर जो डिविनिटी है, डिवाइन जो पावर है, हम उसका यूज करना बस नहीं जानते।
Divine is with me, ऐसा अफर्मेशन आप किया करें। T W five acupressure point massage करते हुए, भगवान मेरे साथ हैं, divine power is with me, सभी लोग मेरी मदद करते हैं, मैं सबकी मदद करती हूँ और सभी मेरी मदद करते हैं। जब आप एक्यूप्रेशर और अफर्मेशन दोनों का उपयोग ठीक ठीक से करेंगे तो आपका बैक पेन जो है वो ठीक हो जाएगा और साथ में ध्यान का अभ्यास करते रहें।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आपने सवाल का जवाब दिया। तो आपको क्या करना है कि आपको ध्यान का अभ्यास करने की ज़रूरत है, ताड़ासन करना है और अपने एक्यूप्रेशर पॉइंट्स पर काम करना है। तो डॉक्टर साहब इसके साथ ही अब बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल जो हमें भेजा है, इन्होंने मेंशन किया है कि ट्रीटमेंट चाहते हैं ओसीडी का, डिप्रेशन का, स्किज़ोफ्रेनिया का और Skin Allergy का। तो सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी ये ओसीडी क्या है?
ओसीडी ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, जहाँ पे पेशेंट किसी एक काम को जो उसके उसके दिमाग में चढ़ जाए बस उसको करने को बार बार करना चाहता है।
जी।
जैसे बहुत सारी महिलाओं को सफाई का होता है कि मुझे मेरा कमरा, मेरा जगह ये साफ़ होना चाहिए, साफ़ जगह को भी फिर से साफ़ करने की बीमारी हो जाती है।
जी।
लेकिन ये ओसीडी किसी भी चीज़ के लिए हो सकता है। तो यहाँ पे ये समझना है, उन्होंने कई सारी समस्याएं दी हैं, वास्तव में ऐसा नहीं होता है, स्पष्टता नहीं है जीवन में कि ये तकलीफ़ क्या है, प्रॉब्लम क्या है।
जी।
चलिए, डिप्रेशन का इन्होंने जिक्र किया है और डिप्रेशन तो सबसे ज़्यादा रिलेटिवली कॉमन है। डिप्रेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम समझें कि ये हमारे हार्ट के वीक होने की वजह से होता है। हम हार्ट चक्रा, हार्ट और हार्ट चक्रा दोनों आपस में नज़दीक हैं, तो अपने हृदय चक्र को मजबूत करने की ज़रूरत है। हमारी कलाई पर S T seven acupressure point होता है, दोनों हाथ में इस S T seven acupressure point को आप दो दो मिनट के लिए दिन में पाँच बार मसाज करें। S T seven acupressure point कलाई पर छोटी उंगली के लाइन में है। इस एस टी सेवन एक्यूप्रेशर को मसाज करते हुए आप अफर्मेशन करें, मैं ज़िंदगी में खुश रहता हूँ, खुश रहती हूँ, मैं लाइफ को एंजॉय करती हूँ, जीवन में जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अच्छे के लिए हो रहा है, मैं हर दिन ध्यान में बैठती हूँ, ध्यान से मैं अपने आप को स्वस्थ कर सकती हूँ, कर सकता हूँ, कर रहा हूँ। पॉजिटिव अफर्मेशन को आप एक्यूप्रेशर पॉइंट के साथ मिक्स करेंगे तो इससे आप खुश रहेंगे। यहाँ पर आप लाल रंग का भी प्रयोग कर सकते हैं, आलते का या रक्त चंदन, रेड सैंडलवुड का। नहीं तो आप सिंपल स्टेशनरी स्टोर से आप लाल मार्कर ले आए, स्टेशनरी मार्कर, और उसकी वजह उसके साथ आप वो लाल रंग लगाएं उस एक्यूप्रेशर पॉइंट पे। जब हम हार्ट को मजबूत करेंगे, S T seven acupressure point को मसाज करेंगे, तो इससे हम हमारा डिप्रेशन दूर हो जाएगा और हम खुश रहना सीखेंगे। साथ ही साथ आपको ध्यानियों के साथ रहना चाहिए, आध्यात्मिक लोगों के साथ रहना चाहिए। किसी आध्यात्मिक संस्था में आप वॉलंटियरिंग का काम करें, ध्यान की सेवा करें, ध्यान प्रचार की सेवा करें। सेवा करने से हमारे कर्म अच्छे होते हैं। सिजोफ्रेनिया की आपने समस्या बताई है, कोई भी जब कॉम्प्लिकेटेड हेल्थ इशू हो तो वहाँ पे कर्मा का भी रोल होता है। और जब हम सेवा करते हैं, जब हम दान करते हैं, जब हम आध्यात्मिक जगहों पर जाते हैं, ध्यान में वहाँ बैठिए, ध्यान नहीं लगता है तो भी वहाँ पर बैठिए, आप आध्यात्मिक स्थानों स्थानों पर जब होते हैं तो उससे आपकी ऊर्जा संतुलित होती है, बेहतर होती है। लगातार काम करेंगे तो आपका डिप्रेशन, आपका ओसीडी, आपका सिजोफ्रेनिया सभी ठीक हो जाएगा। लेकिन एक पर काम पहले करें, थोड़ा समझें भी कि आपको है क्या। आपने अगर ढेर सारी समस्या <laughs> लिखी है जो कई बार हम कई डॉक्टर को दिखाते हैं, डॉक्टर को बार बार ना बदलें, तो कोई डॉक्टर कह देता है कि ये है, कोई डॉक्टर कह देता है वो है, फिर हम कंफ्यूज रहते हैं। अभी आप अपने हार्ट पर काम करें फिलहाल और जीवन में थोड़ी स्पष्टता लाएं, थोड़ा आध्यात्मिक जगहों से जुड़ें, जाया करें, वहाँ पर समय व्यतीत किया करें।
जी डॉक्टर साहब, अब इसी के साथ बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है प्रियंका जी का, गाजीपुर यूपी से हैं ये। इनका जो प्रश्न है, इनका कहना है कि दो साल के Autistic बच्चे को आध्यात्म के द्वारा ठीक कैसे किया जा सके।
ऑटिज्म जो है वहाँ पर ब्रेन का इशू है, है ना।
जी
तो हम ब्रेन पर अगर काम करना सीख जाएं ऊर्जा के हिसाब से, अध्यात्म के हिसाब से, तो हम ऑटिज्म को ठीक कर सकते हैं।
जी
माँ को, पेरेंट्स को, यानी कि पिता को, जो भी घर में बड़े हैं उनको ध्यान में बैठना है। और ध्यान में जब आप सफिशिएंट टाइम बैठ चुके हो, यानी कि एक घंटा आइडियल है, एक घंटा नहीं हो तो चालीस मिनट हो या आधे घंटे हो, ध्यान से जब बाहर आते हैं, बाहर आने वाले होते हैं, उस समय फिजिकली या मेंटली, फिजिकली कर सकें तो ज़्यादा अच्छा है। बच्ची के सिर पर हाथ रखें और पाँच मिनट आंख बंद करके चुपचाप बैठे रहें, प्रार्थना करते रहें, भगवान इस बच्चे की मदद करो, इस बच्चे का ब्रेन अच्छा हो। अगर फिजिकली नहीं हो सकते, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि बच्ची खेल रही हो, चल रही हो, कहीं जागी हुई हो, तो नहीं वो आराम से बैठे, तो आप कल्पना भी करेंगे तो भी प्रभाव पड़ेगा। आपको कल्पना में ये ऐसा देखना है कि आप बच्चे के सिर पर हाथ रखे हुए हैं और ध्यान में बैठे हैं, ले, लेकिन अपना ध्यान एक घंटे का होना चाहिए, उसके बाद आप भाव करें। देखिए, विजुलाइजेशन का इफेक्ट तब हमारे हम ले सकते हैं जब हमारी अपनी ऊर्जा बढ़ी हुई हो। खाली ऊर्जा हो आपके पास, आपके पास ऊर्जा नहीं हो तो फिर विजुलाइजेशन इफेक्ट नहीं आएगा। पहले आप ध्यान कर लेंगे और फिर आप विजुलाइजेशन करेंगे कि बच्चे के सर पर आप हाथ रखकर ध्यान में बैठे हैं, तो आपकी ऊर्जा उसमें जाएगी, उसके बच्चे के ब्रेन में जाएगी, और ब्रेन में जाएगी तो ऑटिज्म ठीक होना शुरू होगा। मैं आपको कलर थेरेपी भी थोड़ा सा बता देता हूँ। जब बच्ची सो रही हो तो सभी उंगलियों के टिप्स पर, हाथों की उंगलियों के टिप्स पर और पैरों की उंगलियों के टिप्स पर लाल रंग लगा दें। जब सो रही हो तब तो ज़्यादा अच्छा है, और बाद में लगभग छः घंटे के लिए हम एक्यूप्रेशर का कलर थेरेपी होना चाहिए। तो जब आप ध्यान में बैठेंगे, विजुलाइजेशन करेंगे, लाल रंग लगाएंगे, तो ऑटिज्म में भी आपको फायदा होगा।
डॉक्टर साहब, आपसे जानना चाहूँगी जो ऑटिज्म है ये क्या है? शॉर्ट में थोड़ा सा बताइए क्योंकि हमारे पास समय की थोड़ी सी पाबंदी है, समय थोड़ा सा कम।
ऑटिज्म मेंटल डिसऑर्डर है, ब्रेन डेवलपमेंट का, ब्रेन का डेवलपमेंट नहीं हो पाता है, बच्चा जो है वो अपना काम नहीं कर पाता है, वो अपना जैसे अपना अपना जो बेसिक सेल्फ केयर है, डिग्री का भी फर्क हो सकता है, कुछ बच्चे बोल नहीं पाते हैं, कुछ बच्चे बोल अपना अपना केयर नहीं कर पाते हैं।
जी। जी।
ये मेंटल ब्रेन का डेवलपमेंट की ये दिक्कत है। एलोपैथी में, मेन स्ट्रीम मेडिकल साइंस में इसका कोई एग्जैक्ट कारण नहीं है, कुछ बच्चों को बस हो जाता है। जहां पर कुछ कारण समझ में नहीं आए वहां पर हमें कर्मों के सिद्धांत पर जाना चाहिए, वहां पर हमें सोल जर्नी और सोल पर्पस पर जाना चाहिए, और यहाँ पर आध्यात्मिक मार्गदर्शन बहुत हेल्प कर सकता है। अगर हम अच्छे ध्यान में जाते हैं तो हम अच्छे meditation में पूछ सकते हैं कि इस आत्मा को धरती पर क्या अनुभव लेना है, मुझे क्या सीखना है। रॉबर्ट स्वार्ट्ज एक रिसर्चर है, सोल जर्नी के रिसर्चर, उन्होंने इस पर बहुत काम किया हुआ है और पा-, पाया है कि जब आत्मा को जब कभी धैर्य सीखना होता है तो वो इस तरह के जीवन को प्लान करती है। बिना कारण कुछ भी नहीं है। हाँ, कारण समझ में नहीं आ रहा है एलोपैथी मेडिकल साइंस को, वो एक अलग बात है, लेकिन कारण तो है। यहाँ पर हम ब्रेन पर काम करें एनर्जी वाइज, और ध्यान को अपनाते हुए कर्मों के सिद्धांत को और आत्माओं की यात्रा को समझें। जब हम समझ लेंगे और समझ कर काम करेंगे तो हीलिंग हो जाएगी।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, आज आपने इतने सारे सवालों का जो जवाब दिया है, मुझे लगता है इसको सुनकर हमारे व्यूअर्स को बहुत ही मदद मिली होगी और इसके साथ ही उनके जीवन में आशा करती हूँ अगर वो ये सब चीज़ें अपनाएंगे तो सुधार देखने को मिलेगा। डॉक्टर साहब बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज के शो में हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपना कीमती समय, अपना बहुमूल्य समय हमें देने के लिए। तो दर्शकों, आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मैं आपको एक बार फिर से बता देती हूँ कि यदि आप भी अपना कोई सवाल भेजना चाहते हैं कार्यक्रम डॉक्टर से पूछो में, जिसमें आप चाहते हैं कि आपके सवाल का जवाब Dr S Ranjan जी आपको दें, तो मैं आपको ये फॉर्मेट बता देती हूँ। फॉर्मेट में जब भी आप अपना सवाल भेजें, सबसे पहले अपना नाम मेंशन करें, उसके बाद अपनी उम्र मेंशन करें, उम्र के बाद आप कहाँ से हैं, आपके स्टेट का नाम और शहर का नाम ज़रूर मेंशन करें। उसके बाद यदि आपको जो भी बीमारी है आप वो मेंशन करें, एक से ज़्यादा बीमारियां हैं तो वो भी आप मेंशन कर सकते हैं, लेकिन सबसे पुरानी बीमारी को सबसे पहले मेंशन करें। जिसके साथ जब आप इस तरह से सवालों को अपने को, लिख करके भेजते हैं, अपनी समस्याओं को लिख करके भेजते हैं, तो उनके जवाब देना डॉक्टर साहब के लिए बहुत आसान होता है और एग्जैक्ट प्रॉब्लम तक पहुँचना आसान होता है। इसलिए ध्यान रखें, जब भी अपना सवाल भेजें इस फॉर्मेट में ज़रूर भेजें और आप महिला हैं या पुरुष ये भी मेंशन करें, क्योंकि जब हम अध्यात्म की बात कर रहे हैं, एक्यूप्रेशर पॉइंट्स की बात कर रहे हैं, तो ये दोनों के लिए अलग-अलग हो जाते हैं। तो इस, इन सब चीज़ों का विशेष तौर से ध्यान रखें और अपने सवाल हमें भेजें। आपके सवालों के जवाब हम आपको देंगे।
डॉक्टर से पूछो के अगले क्यू एंड ए सेशन में, यानी कि अगले शुक्रवार को। तो दर्शकों, इसी के साथ अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। मुझे दीजिए आज्ञा, लेकिन आप कहीं मत जाइए, आप देखते रहिए pmc hindi चैनल। नमस्कार।